हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम तू माई यूटूब चैनल, इंटीग्रेटड फिजिक्स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेड़ी प्लस्टो सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करिशारची एब मूँ प्लस्ट्री सीवी सीएस अनलेन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करिवी जोदी भल लेगिला ताहरे लाइक करदबो एबो सब्सक्राइब करदबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड करिवी ताहरा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल आइकन को अल्रे सेट करदबो बोटे इन्पोर्टेंट जीन सो वीडियोज गुड़ा उपर एठी जो त्री डॉट्स देखो जो ताहरा क्वालिटी एठी दखो बाय डिफॉल्ट थ्री सिफ्टी होची तमें ताकू बढ़े मध्यों पारिवा एठी एडवांसरी क्लिक करी तमें रिजयोशन बढ़े प परीवाँ फोके थैंक यू था लू तूदेंस आज रोटोपिक रें आमें पडिवाँ अबावट द नूकलियर चार्ज रडियर एड्यस एड मास्स तो रडियर्स यर इज अल्सो नून नून आज द नूकलियर साइज एभां एड़ नूकलियर साइज रो एडिले रिलेस नूकलियान रर्ड कार्ज रो शमस्टी जाः है भो धेट विल वीज़ि इकुवाले पुझा all रावट अब्द नूकलियर अमें जानी चूद नूकलियर भी गृतर रे प्रोटों अची अोद नूट्रॉन उची तेबे neutron टा तो चार्ज लेस जाणू जयत्ते संख्याब प्रोटन उची ताकू कोहाँ जाये atomic number Z it is the charge number of this nucleus which is nothing but the number of protons in it then charge of the nucleus is simply plus ZE because आमें जानी चुँ गुट्टे प्रोटन रो charge होची plus E E हे गला तमरो electron charge proton रे positive हेवो electron रे negative हेवो यहार वेलू हेला 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम यह वेला इगीर वेलू Z according to the nucleus केते संख्याब प्रोटन उची Z multiply कोड़े आमें पाई जीबा nuclear charge simple second thing the nuclear size or radius दखो जेते वोले rather force alpha particle scattering experiment अमें देखुत ला से तरले गुटे जिन सो जोना को लाजी nucleus has a finite size okay there are sized up finite to see me touchy so ajo alpha scattering experiment raw results ko I may explain करी पारिबा on the basis of Coulomb's interaction between the alpha particles and the nucleus okay where the distance of closest approach of the alpha particle can be helpful in estimating the size of the nucleus that is known as the distance of closest approach and that is also used to estimate the size or radius of the nucleus thus the radius of the nucleus was found out to be of the order of 10 to the power minus 14 meter a order a nuclear radius टा आसिला so यह हिला तमारो Rutherford scattering experiment nuclear size estimation ता से तो आगोटे method मध्यामें यूज करी पारिवा to study the size it is to study the charge distribution of nucleus by using high energy electrons यूज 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 करा जीवा दहको यूज मेफ़डरे आमें study करी वा elastic scattering of electrons electron कुनी केम तीयान अबा different energies रो एला elastic scattering है यूज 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 रहाई टार्गेट नुगली okay so the nuclei jota target नुकलिरू एलेक्टरन मुड़ा स्केटरिंग हले से थुरा में चार्ज रा एस्टिमेशन करी पारिवा and the size of nucleus can be calculated in this study okay and there are regions from which we can assume that the nucleus is nearly spherical in shape okay so various scattering experiment एथुरू जोना गला जी नुकलिर साइज टा रेपीडली वेरी करे with respect to the mass number मने a number of nucleons inside the nucleus so दखर टी ग्राफ रे variation of nuclear size or radius with respect to mass number रेठी दिया एची जीरो रू आमें जमती जमती आक्कु बोडू छु नुकलिर साइज भी सही सावरे वेरी कोडू छी okay अच्छा अक्कु बोडिवा दखर सपोज अब मैथेमेटिकली आमें साइज टाकु बाहर करिवा को चेस्टा करिवा एंड या सोईतो ता डिलेशन एटोमिक वेड और मास नॉम्बर सोईतो केमती अच्छी सेजिन सटाकु देखिवा दखर नुकलिर साइज और रेडियस आमें जोटा को उचो इर हैंज बीन-मेज़र्द बाइस्टरींग वराएटी आप एक्सपेरिमेंट्स को ब्रकार एक्सपेरिमेंट्स ना इन्वल्बींग स्केटरिंग ऑफ नूटरं और प्रोट और इलेक्टरन एट्सेक्टराई scattering the neutron proton electron का सब्सक्राइब ना टागेड नुकलियस सब्सक्राइब एब और से जो scattering द्वारा जो result पाइला मैं से थरू आमें nuclear size रो estimation करी परिवाद okay so it is found that the volume of the nucleus experimentally is directly proportional to the mass number मनें total number of nucleon सोईता volume टा directly proportional रोईब nucleus रो so जोदी आमें कहिवा r is equal to the radius of the nucleus having mass number a ताहले आमें already एडा कहीचू जो volume टा हूची a सोईता directly proportional आचा nucleus जेतू spherical in shape आमें नहीचू तो नुकरी जारो volume ही गला 4 by 3 pi r cube it is directly proportional to a आचा एथी रे left side रे 4 by 3 pi एडा constant आची ताहने आमें कहीच परीबा r cube is proportional to a और simply r is proportional to a to the power 1 by 3 एबे आमें वोट जो जो दी constant of proportionality चूच करीबा r0 then we can write r equal to r0 a to the power 1 by 3 so this is the basic relationship between the nuclear size or nuclear radius with the atomic weight okay एबे तक्षा गोट जीन सा इजो constant आमें आणिला r0 यार वेलू टा रहे 1.2 into 10 to the power minus 15 meter it is the range of nuclear force it is known as the nuclear radius parameter okay and also known as the nuclear unit radius okay and it is believed to be the average nucleon size okay average nucleon size टा है यी पाखा पाखी यी radius parameter भित्तर ही range करिबा okay so the value of r0 is not definite अला उट पाटिकुलर वेलू नुआ पाखा पाखी यार वेलू एठी की बाहर है the electrons scattering experiment जोट है हो तला it predicts a slightly smaller value of r0 then that is predicted by the neutron scattering experiment and the value of r0 varies from 1.2 to 1.6 fermi ये जो fermi आसिला यार मने कोना 1 fermi is equal to 10 to the power minus 15 meter मने ये जो r0 equal to 1.2 into 10 to the power minus 15 meter अच्छी याको आमे कोई पारिबा 1.2 fermi बोली okay so different values of nuclear radius from these experiment shows that the matter and charge are not distributed in a similar manner inside the nucleus okay next आवे देखिवा आमे nuclear mass भी सायर पड़ी दखो सपोज आमें गोटे nucleus नेला जहारो की mass number टको आमें बाद total number of nucleons को आमें कोई ला A similarly atomic number बाद total number of protons को कोई ला Z ताहले it has A minus Z number of neutrons तेबे A nucleus रो mass जोदि आमें कोई बाद actual mass टा इटीज वेरी nearly equal to the mass number in atomic mass units है ला in terms of atomic mass unit जोदि आमें for example carbon 12 atom रो mass को एक्स्प्रेस करिबा then it is found out to be almost 12 amu है ला एठी जो amu मने atomic mass unit 1 amu बाद 1 u यहार वेलू आसे 1.6604 into 10 to the power minus 27 kg और in terms of million electron volt यहार वेलू आसे जो 931.48 million electron volt so the nuclear mass को आमें जोदि कोई बाद mn then it is equal to the product of mass number with the mass of the nucleon okay so यह जो atomic mass unit विसर आमें देखिला यहार वेलू टको आमें mathematically भी बाहर कोरी पारिवा दाको atomic mass unit it is very useful in nuclear physics आओ atomic mass unit को आमें define कोरी पारिवा as 1 by 12th of the mass of carbon 612 atom ताले according to hebogadro's hypothesis number of atoms in 12 gram 12 gram of carbon 6 12 money 12 gram is nothing but equal to one mole for this carbon 6 12 atom so the number of atoms kete habo will be equal to avogadro's number which is nothing but 6.023 into 10 to the power 23 hence mass of one carbon atom kete habo simply 12 by 6.023 into 10 to the power 23 so यार वेलू आसी जिवो पाकपखी 1.992678 into 10 to the power minus 26 kg यहला good time carbon 612 atom रो mass ताले one atomic mass unit केते आमें definition देखिला 1 by 12 of the mass of atom त्यानु 1 by 12 into mass of one atom कर देला यार वेलू आसी जबूची पाकपखी 1.660565 into 10 to the power minus 27 kg यह तिरू आमें पाइला पाकपखी 1 amu रो वेलू आसी जिवो 1.66 into 10 to the power minus 27 kg यह तिरू आमें प्रोटोन नेला यहार मास इन तरम्स अब amu आसी पा 1.007275 amu आव इन तरम्स अब केजी 1.67265 into 10 to the power minus 27 kg यह तिरू आसी जिवोची 1.00865 amu आव इन तरम्स अब केजी 1.67495 into 10 to the power minus 27 kg यह यह तिरू आसी जिवो कोथा है आमें दिस्कोस कोड़ थोला यह तमरा मास अब नूकलास इस अल्मोस नियरली इक्वल टू मास नम्बर दखा for example hydrogen atom नवा hydrogen atom पाई mass number केते 1 so दख़ इन तरम्स अब amu यार मास अब आपका पकी 1.00794 amu आसची so इस नियरली इक्वल टू 1 similarly chlorine atom बी नूँचु यह तिरे मास नम्बर टकेते 35 तरनू यह ति इन तरम्स अब amu मास टाफ़ ची 35.47 amu विच इस अल्सो नियरली इक्वल टू इट्स मास नम्बर ओके से सरे यह जो एट्टोमिक मास यूनित रो एनर्जी एक्वलेंट टाम में ठीके बाहर कर दाबा mathematically दाखो आमें जोदी आइनस्टाइन्स मास एनर्जी रिलेशन शिट को यूच करीबा देन वी जो एनर्जी एक्वलेंट of a mass m which is given by the famous equation e equal to mc square given by Sir Albert Einstein where c is the velocity of light अच्छा एठी जो मास को सपोज आमें एला as 1amu मने 1.660565 into 10 to the power minus 27 kg आओ c को निगला the velocity of light यारो बेलो आमें जाने जो 3 into 10 to the power 8 meter per second तेबे यारो एनर्जी एक्वलेंट केते हबो एज 1amu रो केते ही जिबो ना simply mass आओ वेलोसिटी रो product ही जिबो यला velocity रो square रेट ही होची तेणु respective value पूट कर देला परे in terms of joule आमरा energy रो केते आचिला 1.4925 into 10 to the power minus 10 joules याको आमें जोदी प्रकास करेवा गोचाओ चुए in terms of million electron volt तेबे simply divide कर देबा गोटे million electron volt रो energy रोको so केते हीला 1.602 into 10 to the power minus 23 याको डिवाइड कर देला so result केते आचिला 931.5 million electron volt याई वेलोटा आचची the energy equivalent of 1 amu और यथी जो आमें me भी को डिवाइड कर चुए वेलोवी लखी देची 1.602 into 10 to the power minus 13 joules यार वेलोटा आचे तेबे करी energy equivalent of the 1 amu mass is equal to 931.5 mev तेबे करी energy equivalent of mass of electron, proton और neutron आपे आमें बाहर करी पारिवा electron पाई आची जिवा केते 0.511 mev similarly proton पाई आची जिवा 938.279 mev और से सरे neutron पाई आची जिवा 939.573 million electron volt आची जिवा यार energy equivalent ओके थेंक यू हम手से hey तेपका करी जिवा है अभाल आची जिवा करी मिर जिवा झाल आची जिवा पार 1 दो यार करी मिर में चेवा है पिस कहा फैवा पैँ है यू झाल झाल